नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पर। तो दोस्तों, CBSE का हमेशा से ही एक नाम रहा है विद्यार्थियों के हित में निर्णय लेने का। ऐसा ही एक निर्णय जब हमने देखा आज से एक डेढ़ या दो महीने पहले, जब CBSE ने दोस्तों निर्णय लिया था कि वो CBSE के जो प्रैक्टिकल्स एग्ज़ाम्स हैं उनको पोस्टपोन कर दिया, अपने टेंथ का जो एग्ज़ाम है उसको कैंसिल कर दिया और ट्वेल्थ के भी पोस्टपोन किए। फिर आरबीएसई ने भी ऐसा ही किया, हालांकि टेंथ के तो कैंसिल नहीं किए, लेकिन ऐसे निर्णय हमेशा विद्यार्थियों के हित में लिए जाते रहे हैं। और दोस्तों ऐसा ही निर्णय लगातार दूसरे साल लिया जा रहा है जब गृह जिलों में ही परीक्षा का जो है विकल्प दिया जाएगा। तो जिस ज़िले से जो नज़दीकी उनका सेंटर पड़ता है अपने घर से, तो वहीं उनको एग्ज़ाम सेंटर दिया जाएगा। दोस्तों CBSE की बारहवीं की परीक्षाओं को लेकर असमंजस कायम है, लेकिन कोरोना संक्रमण को देखते हुए बोर्ड को बारहवीं के विद्यार्थियों को अपने गृह जिलों में परीक्षाएं देने की सुविधा देनी होगी। ऐसा नहीं होने पर अभिभावक और विद्यार्थियों की नाराज़गी होना संभावित है। और पिछली बार भी ऐसा ही आदेश दोस्तों आया था, अगर मैं गलत नहीं हूँ। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर और राज्यों में लॉकडाउन के मद्देनज़र कई विद्यार्थी अपने गृह जिलों में चले गए हैं। इनमें ऐसे विद्यार्थी शामिल हैं जो अन्य स्थानों पर तकनीकी प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी के लिए कोचिंग संस्थानों में पढ़ते हैं। ऐसे विद्यार्थियों को CBSE को गृह जिलों में परीक्षाएं देने की सुविधा मुहैया करानी होगी। तो कई सारे बच्चे बाहर पढ़ते हैं और फिर वहाँ पे CBSE का जो स्कूल होता है, सेंटर होता है बोर्ड का, वहाँ एग्ज़ाम वो देते हैं, वहाँ एडमिशन लेते हैं। तो अभी वो सभी गृह जिलों में हैं, अपने अपने घरों की ओर हैं। तो अब उनको घर के पास जो उनका सेंटर पड़ता है वहीं एग्ज़ाम सेंटर देना होगा, ऐसा CBSE का कहना है। पिछले साल दोस्तों विकल्प रखा था, जैसे मैंने अभी बताया आपको, बीते साल लॉकडाउन के चलते दसवीं और बारहवीं की बकाया परीक्षाओं पर असमंजस कायम था। बोर्ड ने एक से पंद्रह जुलाई तक बकाया पेपर कराने और विद्यार्थियों को गृह जिलों में परीक्षा में देने जो है देने की सुविधा दी थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट यानी कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यूनिट टेस्ट प्री बोर्ड स्थगित होने से पहले हुई परीक्षाओं के आधार पर औसत अंक देकर विद्यार्थियों को उत्तीर्ण करने के आदेश दिए गए थे। इसके चलते बोर्ड को फिर मुख्य परीक्षाएं कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन दोस्तों हमेशा से बाद में चाहे कोई भी निर्णय आए, माननीय न्यायालय का आए या फिर कुछ ऐसी परिस्थिति हो जाए, लेकिन पहले हमेशा ही CBSE जो है विद्यार्थियों के अकॉर्डिंग, विद्यार्थियों के हितों में निर्णय लेता है, जो कि दोस्तों बहुत अच्छा फैसला है। अब एक निर्णय का इंतजार ये भी है कि ट्वेल्थ का जो है, <clears throat> माफ़ कीजिएगा दोस्तों थोड़ा सा गला ख़राब मेरा, तो ट्वेल्थ के बारे में निर्णय कब आ रहा है तो वो भी दोस्तों मैं आपको लगातार अपडेट देता रहता हूँ। जुलाई के आसपास अभी फ़िलहाल चांसेस बन रहे हैं। बाकी दोस्तों जो भी ऑथेंटिक अपडेट आएगी तो मैं आप तक पहुँचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।